हेलो गाइस, तो आज का जो हमारा क्वेश्चन है इसमें दे रखा है bus is moving with the speed of 10 metre per second on a straight road. A scooterist wishes to overtake the bus in 100 second if the bus is at a distance of 1 kilometre from the scooterist with what speed should the scooterist chase the bus. तो ये जो क्वेश्चन है ये आ रखा है AIPMT prelims 2009 में, और यहाँ पे गाइस हमें चार ऑप्शन दे रखे हैं। तो गाइस इसको हम दो मेथड से करेंगे। पहला मेथड गाइस ये वाला है, इसमें हम पहले देखेंगे कि जो बस है वो 100 सेकेंड में कितना डिस्टेंस ट्रैवल कर लेती है अगर उसकी स्पीड 10 मीटर पर सेकेंड है, ठीक है। तो इसके लिए हम ये वाला फॉर्मूला यूज़ करेंगे, distance is equal to speed into time. तो स्पीड हमें पता है बस की कितनी है, 10 मीटर पर सेकेंड, टाइम वो भी हमें पता है कितना है, 100 सेकेंड। तो अब हम क्या करेंगे, ये जो वैल्यूज़ हैं इनको फॉर्मूले में पुट कर देंगे। तो आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पुट कर दिया है। तो जो डिस्टेंस आ रहा है वो आ रहा है 1000 मीटर, यानी कि जो बस है वो 100 सेकेंड में 1000 मीटर का डिस्टेंस ट्रैवल कर लेगी। अब जो स्कूटर है उसे कितना डिस्टेंस ट्रैवल करना पड़ेगा 100 सेकेंड में, उसे करना पड़ेगा 2000 मीटर, क्योंकि बस इनिशियल जो डिस्टेंस था ना दोनों के बीच में वो 1 किलोमीटर था। अब 100 सेकेंड में बस 1 किलोमीटर और ट्रैवल कर लेगी, तो यानी कि टोटल 2 किलोमीटर हो गया। और जब मैं इस 2 किलोमीटर को मीटर में कन्वर्ट करूँगा तो 2000 मीटर आएगा, ठीक है गाइस। जो कि आप देख सकते हैं मैंने यहाँ लिख दिया distance cover by the scooter in 100 second is equal to distance between the scooter, जो कि इनिशियल डिस्टेंस था वो था 1000 metre, plus distance covered by the bus in 100 second, जो कि अभी हमने कैलकुलेट किया है वो आया है 1000 मीटर। तो इन दोनों को प्लस करके जो distance covered by the scooter in 100 second वो है 2000 मीटर, यानी कि जो स्कूटर है इसको इतना डिस्टेंस कवर करना पड़ेगा 100 सेकेंड में। तो अब हम यहाँ से स्पीड निकाल लेंगे स्कूटर की, उसके लिए हम ये वाला फॉर्मूला यूज़ करेंगे, speed is equal to distance upon में टाइम। तो जो हमें डिस्टेंस हमारा कैलकुलेट करके आया वो आया 2000 मीटर और टाइम है 100 सेकेंड। तो यहाँ से जो स्पीड आ रही है स्कूटर की वो आ रही है 20 मीटर पर सेकेंड। अब हम इस क्वेश्चन को दूसरे मेथड से करेंगे जो कि है रिलेटिव वेलोसिटी का कंसेप्ट यूज़ करके हम अब इस क्वेश्चन को सोल्व करेंगे। तो हम जानते हैं कि जो रिलेटिव वेलोसिटी है वो क्या होगी। तो गाइस आप देख सकते हैं मैंने यहाँ लिख दिया वी एस बी, यहाँ पे जो ये वेलोसिटी है ये स्कूटर की with respect to bus is equal to x relative, यानी कि दोनों के बीच का रिलेटिव डिस्टेंस, यानी बस और स्कूटर के बीच का तो जो रिलेटिव डिस्टेंस है वो कितना है, तो वो है 1000 मीटर, ठीक है। इसको क्वेश्चन में तो 1 किलोमीटर दे रखा है तो इसको हमने मीटर में कन्वर्ट कर लिया, और टाइम हमें दे रखा है 100 सेकेंड, यानी कि जो स्कूटर की वेलोसिटी है विद रिस्पेक्ट टू बस वो आ रही है टेन मीटर पर सेकेंड। तो किस आप में से कहीं सोच सकते हैं कि अब हम यहाँ पे इस वेलोसिटी क्यों यूज़ कर रहे हैं। तो कि हम, हमें पता है कि जो स्कूटर और बस है वो स्ट्रेट लाइन में ट्रैवल कर रही है, इसीलिए यहाँ पे जो डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट होगा वो सेम होगा, इसलिए मैं यहाँ पे स्पीड और वेलोसिटी को इंटरचेंज यूज़ करी जा रहा हूँ। ठीक है, तो गाइस अब हम निकाल लेते हैं कि स्कूटर की स्पीड कितनी होगी। तो हम, मैं लिख दूँगा वी एस बी की जगह लिख दूंगा V S minus V B is equal to ten metre per second. यहाँ पे जो वी एस है ये है वेलोसिटी ऑफ द स्कूटर, और जो वी बी है वो है वेलोसिटी ऑफ अ बस। ठीक है, हमें वेलोसिटी ऑफ द बस पता है, जो कि आप देख सकते हैं मैंने लिख दिया है, ये थी टेन मीटर पर सेकेंड। तो यहाँ पे हमने पूरा लिखा है V S minus ten is equal to ten. तो यहाँ से जो वी एस आ रहा है वो आ रहा है ट्वेंटी मीटर पर सेकेंड। ठीक है, तो इस हिसाब से इस क्वेश्चन के लिए जो सही ऑप्शन होगा वो होगा ऑप्शन नंबर फोर्थ। और गाइस अगर आपको कोई डाउट है तो कमेंट सेक्शन में पूछिएगा। Thank you guys.